एक नदी के किनारे दो पेड थे, उस रास्ते एक छोटी सी चिडिया गुजरी और पहले पेड से पूची, बारिश का मौसम शुरू होने वाला है, क्या मैं और मेरे बच्चे तुम्हारी टेहनी में अपना घोंसला बना कर शररन ले सकते हैं, लेकिन उस पेड ने मना कर दिय चिडिया फिर दूसरे पेड के पास गई और वही सवाल पूचा, दूसरा पेड मान गया, चिडिया अपने बच्चों के साथ खुशी-खुशी दूसरे पेड में घोसला बना कर रहने लगी, बारिश का मौसम आया और एक दिन इतनी जोर की बारिश हुई, कि नदी के पान और अपने बच्चों के शरण के लिए आई, तब तुमने मना कर दिया था, तो अब देखो, तुम्हारे उसी रुखे बरताव की सजा तुमें मिल रही है, जिसका उत्तर पेड ने मुस्कुराते हुए दिया, मैं जानता था, कि मेरी जड़ें काफी कमजोर हैं, और इस वर को हमेशा उनकी कठोरता ना समझिये, क्या पता उनके उसी इनकार से आपका भला हो, कौन, किस परिस्थिती में है, हम शायद उसे ना समझ पाएं, इसलिए किसी के चरित्र और उनकी शैली को उनके वर्तमान व्यवहार से ना तोलें, प्रभू भी यही कहते हैं, कि एक मनु मनुष्य दूसरे की सोच और विचार को नहीं समझ सकता, स्वयम प्रभू ही है जो मनुष्य को उसके हृदय से जांचता है, ना कि उसके रूप से, तो आईए दूसरों के बारे में उंच नीच से ना सोच कर सब को प्रेम और भाईचारे की नजर से देखने का प्रयास करत मौम प्राट के उसके हैं